हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सत्या पांडे, आपका अपना यूट्यूब चैनल सत्या ब्लॉग्स पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी। हिंदी के अंतर्गत स्वर व्यंजन लिपि संबंधी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। पहला हमारा प्रश्न है, हिंदी भाषा की उत्पत्ति यानी जननी संस्कृत है। सेकंड, हिंदी भाषा की उत्पत्ति अपभ्रंश से हुई है। उत्पत्ति अपभ्रंश से हुई है। इसमें तीन इनकी भाषाएँ हैं, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। ध्वनियों के लिखित रूप को लिपि कहते हैं। ध्वनियों के लिखित रूप को लिपि कहते हैं। तीन लिपियाँ होती हैं। तीन लिपियाँ होती हैं। पहला सैंधव लिपि, दूसरा ब्राह्मी लिपि और तीसरा खरोष्ठ लिपि। सैंधव लिपि के अंतर्गत पहली पंक्ति जो उसकी होती है लिखने का, तो बाएं से दाएं लिखी जाती है। दूसरी पंक्ति, दूसरी लाइन अगर लिखते हैं तो वो दाएं से बाएं लिखी जाती है। पहला हम सीधा लिखेंगे, ठीक उसके उल्टा हम लिखेंगे। यह लिपि अभी तक पढ़ा नहीं जा सका। ब्राह्मी लिपि 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के अंतर्गत मानी जाती है। देवनागरी लिपि की उत्पत्ति ब्राह्मी लिपि से हुई है। लिपि से हुई है। देवनागरी लिपि मूलतः भारतीय लिपि है। यह मूलतः भारतीय लिपि है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राष्ट्रभाषा का शाब्दिक अर्थ है संयुक्त राष्ट्र में प्रयोग की जाने वाली भाषा, यानी राष्ट्रभाषा का शाब्दिक अर्थ। ठीक है। हिंदी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान राष्ट्रभाषा बनी। यह 1900 ईस्वी से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के अंतर के बीच में यह बनी। राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है, किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। ये कभी भी प्रश्न पूछ सकता है। पिछले 2013 टीईटी में पूछा गया था प्रश्न। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी दिवस मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी दिवस मनाया जाता है। साप्ताहिक हिंदी दिवस 14 सितंबर से 20 सितंबर तक प्रत्येक वर्ष मनाए जाते हैं। 14 सितंबर से 20 सितंबर के बीच में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी से 14 जनवरी 1975 ईस्वी में नागपुर महाराष्ट्र में मनाया गया।
दोस्तों, यह सेशन अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि यह वही प्रश्न है जो विगत कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे वह परीक्षा उत्तर प्रदेश शिक्षक की हो या लेखपाल की हो, पुलिस कांस्टेबल की हो, एसआई की हो या किसी भी अन्य परीक्षा प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। धन्यवाद, thank you.